नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भारत, जय बिहार। मेरा नाम है विकास कुमार। ऐसा पहली बार नहीं है कि चुनाव से पहले क्षेत्र के विकास की बात हो रही है, समाज की भलाई की बात हो रही है, प्रदेश की तरक्की की बात हो रही है, युवाओं की बात हो रही है, रोजगार की बात हो रही है। यह बातें चुनाव से पहले हमेशा से होती चली आ रही है और चुनाव खत्म होते ही यह सारी बातें अचानक से बंद हो जाती है। इस बार भी बिहार विधानसभा चुनाव में प्रत्याशी चुनाव से पहले अपने क्षेत्र की समस्या की बात करेंगे, क्षेत्र की विकास की बात करेंगे। भागलपुर नाथनगर विधानसभा सीट पर इस बार मुकाबला घमासान होने वाला है। 2015 में एनडीए की ओर से लोजपा के जिला अध्यक्ष अमर कुशवाहा लगभग 7000 मतों से वर्तमान के भागलपुर के सांसद अजय मंडल से पराजित हो गए थे और इस बार फिर लोजपा की तरफ से नाथनगर सीट से चुनावी मैदान में हैं और आज हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
क्या लगता है सर, 2015 का पराजय इस बार विजय में परिवर्तित करने में सफल हो जाएंगे?
देखिए, नाथनगर विधानसभा क्षेत्र की जनता एक मजबूत कंधा ढूंढ रहा है नाथनगर की विकास की नैया को पार लगाने के लिए। नाथनगर विधानसभा क्षेत्र आज तक इसलिए ठगा गया है कि वहाँ जाति बेसिस चुनाव हुआ है। पहली बार वहाँ ऐसा लग रहा है, हमारे जब आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी ने अलग लड़ने का निर्णय लिया तो हम उसके बाद हमको सिंबल मिला और हम वहाँ से जब लौटे तो हमको कहीं से भी एहसास नहीं था कि इतने बड़े तादाद में लोग मेरे स्वागत करने के लिए लोग खड़े हैं। और सभी लोगों ने उस समय से लेकर और कल नामांकन में जाने में के दौरान जितनी उत्साह लोगों में देखी गई, जितने लोग का आशीर्वाद और प्यार हम कल मिला, उससे लगता है कि नाथनगर विधानसभा क्षेत्र की जनता वो जातिगत बंधन तोड़ के इस बार एक मजबूत कंधा की जिम्मेवारी वो लोग देना चाहते हैं। चूँकि हुआ क्या कि जदयू के प्रत्याशी और पूर्व विधायक, अभी भी वर्तमान विधायक हैं, और उनको अगले बार उपचुनाव में मौका मिला और उपचुनाव में वो विजयी हुए। लेकिन एक साल के अंदर अधिकांशतः सभी लोगों का, सभी जनता का भी कहना है कि अधिकांशतः हम लोग जब भी फ़ोन किए, चूँकि वो उम्रदराज हैं, बुजुर्ग हैं और उसके बाद हम हमारे गार्जियन हैं, लेकिन कि मेरा तबीयत ठीक नहीं है, मेरा जो है बीपी बढ़ा हुआ है, तो मेरा शुगर लेवल ये है, तो इस तरह का मैसेज आया। तो ऑब्वियसली होता है इस उम्र में तो लोगों का निश्चित है कि इस तरह का की बात होती है, सभी का उम्र होगा तो उस स्टेज में पहुंचेंगे तो हम लोगों के साथ भी होगा।
तो अभी अब उनका सेवा करने का समय नहीं था, अब हम लोग उनका सेवा करते, वो हम लोग की सेवा का अब इतना बड़ा भार अपने उठाने में सक्षम नहीं है। तो कहीं ना कहीं और रही बात जदयू एक मात्र चीज पे सेंट्रलाइज हो गया है, उसका एकमात्र फोकस वो है पाँच साल तक वो विकास किए और दस साल वो सिर्फ कुर्सी कुर्सी खेल रहे हैं। मतलब किधर हम किस गठबंधन में चले जाएं, किसके पास घुटना टेक दें जो हमको कुर्सी प्राप्त हो जाए। इसके अलावे माननीय मुख्यमंत्री जी का ये सात निश्चय योजना जो वो महागठबंधन की जिस समय सरकार थी और वो उस समय ये ठाने थे कि हम सात निश्चय, और सात निश्चय का कोई भी वर्क पूर्ण रूपेण धरातल पर नहीं उतर पाया। अभी कहते हैं कि सात निश्चय टू करेंगे। अरे पहले टू तब होता है जब वो लगता है कि बाहुबली फिल्म सीक्वल का दे रहे हैं कि वन टू, लेकिन टू तभी होता है जब वन पूरा होता है। अरे एक फिल्म तो बन के पहले रिलीज हो जाए तब तो टू पे जाइएगा। आपका ये सात निश्चय योजना अभी तक धरातल पर उतरा नहीं है, तो आप किस टू की बात कर रहे हैं? आप टू थ्री नहीं हम लोग को पढ़ा रहे हैं। आप जो है बिहार में आप अब विकास का ना आपके पास अब कोई विजन रहा है और अब आपको रहने का भी कोई रीजन रहा है। हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने ठाना है कि बिहार फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट, और हम लोग उस समय हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष बोले कि वो हम पर, वो मुख्यमंत्री हम पर राज करना चाहते हैं और हम बिहार पर नाच करना चाहते हैं। तो हम लोग का विजन स्पष्ट है। हम लोग जितने भी हम लोग का सीट आएगा 143 में हम लोग अच्छा करेंगे। ये भ्रम में कोई नहीं, नहीं रहे और हम लोग का कोई जाति बेसिस पर प्रत्याशी को नहीं गिने। उसमें जितने भी प्रत्याशी हैं हम लोग 143 सभी के सभी एक कार्यकर्ता हैं और कार्यकर्ता कोई एक जाति में नहीं बनता है, कोई एक जाति में बनता नहीं। तो आप एक चीज को जान लें, बिहार की जनता युवा सोच और हमारे युवा आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष की ओर चल पड़े हैं।
प्रदेश स्तर की बातों से सर बाहर निकलते हैं और आते हैं आप जहां से चुनाव लड़ रहे हैं, यानी नाथनगर विधानसभा सीट से। वहाँ की समस्याएं तो खैर बहुत हैं, लेकिन एक बहुत वर्षों से जो समस्या रही है फ्लाईओवर, रेलवे फाटक के पास फ्लाईओवर की, क्या लगता है इस बार यह समस्या खत्म हो जाएगी?
देखिए, आप रेलवे फ्लाईओवर से नहीं, हम नाथनगर के कुछ है तो वहाँ जब सब दिन ठगे गए हैं तो वहाँ समस्या का अंबार लग चुका है, लेकिन दो चार पांच जो आपका प्रमुख समस्या है उससे हम आपको अवगत कराते हैं। सबसे पहला चीज ये है कि नाथनगर विधानसभा क्षेत्र आधा क्षेत्र शहर है और आधा क्षेत्र गांव नहीं कह सकते हैं, उसको देहात कहिए। आप जब दीरा के पार चलेंगे, शंकरपुर दियारा से लेकर लैलक के पास से शुरू होता है और इस दो गच्छी तक काफी नरकीय स्थिति है। बाढ़ भी उसी को झेलना है, सुखाड़ भी उसी को झेलना है। और आपको मतलब क्या बोले, एक छोटा सा उदाहरण देना चाहते हैं कि आप बूढ़ानाथ मंदिर के पास चलिए। बूढ़ानाथ मंदिर के पास सरकारी मूल्य भी, सरकारी मूल्य भी उसका समझिए कि बढ़ा वो तीस लाख चालीस लाख रुपए इकट्ठे है। और आप मात्र मतलब 200 मीटर गंगा जी का वो है या 300 मीटर होगा, 500 मीटर मान लीजिए, 500 मीटर के बाद वहां पर जमीन की कीमत अभी तो कुछ बढ़ा है, लेकिन तीस हजार रुपये इकट्ठा। आप समझिए इधर इस पार में तीस लाख रुपए इकट्ठे और उधर तीस हजार रुपये इकट्ठे, और वो उधर ना वहां बिजली पहुंच पाया है। हम एक दिन जा रहे थे रा, रात आठ बजे, तो गाड़ी घुसा नहीं तो हम लोग पैदल उतर के चल रहे थे, तो देखे कि अभी भी डिबिया जला करके लोग वहां पढ़ाई कर रहे हैं, वहां के बच्चे डिबिया जला के पढ़ाई कर रहे हैं। और हमको काफी मतलब आश्चर्य लगा। और पूरे क्षेत्र का जब हम भ्रमण किए तो लगा कि ये तो मतलब इसको गांव नहीं कह सकते हैं। तो एक समस्या ये हो गई। दूसरा, हमारा जो नाथनगर अगर भागलपुर सिल्क सिटी के नाम से मशहूर था और अभी भी तसर सिल्क का सबसे ज्यादा हम लोग भागलपुर उत्पादन करता है, तो कहीं ना कहीं भागलपुर की रीढ़ है नाथनगर विधानसभा क्षेत्र, इसलिए कि नाथनगर विधानसभा क्षेत्र में सबसे ज्यादा बुनकर पाए जाते हैं।
अभी मेरा ये सवाल आने ही वाला था कि आपको हम बता दें कि भागलपुर को जो आज पहचान दिलाई है सिल्क, और वो सिल्क से जुड़े कारोबारी जो हैं बुनकर, वो ज़्यादातर लोग आपके ही विधानसभा क्षेत्र के हैं। ये सवाल मेरा अभी था आपसे।
वही वही आपको बता रहे थे। तो बुनकर सबसे ज्यादा हमारे विधानसभा क्षेत्र में पाए जाते हैं और आज तक बुनकर की समस्या पर आज तक किसी का नजर नहीं गया है कि बुनकर को एक कच्चा माल कैसे उपलब्ध हो, बुनकर जब यहाँ माल तैयार कर लेते हैं तो एक अच्छा मार्केट कैसे दिया जाए, उस पर अभी तक किसी का कोई नजर नहीं गया है। चल, चुनाव होता है, लोग जाति पाति में बढ़ जाते हैं और वोट देकर अयोग्य लोग को जो है जिता देते हैं। योग की ओर हम तो आज गए क्षेत्र के दौरान, भ्रमण के दौरान जो है हम एक लोगों से बात हो रही थी, तो हम कहे कि देखिए, जब अगर कोई जाति देखकर मतदान करता है तो वो विकास की बात ना करे, और जो विकास चाहता है वो कभी जात नहीं देखे। आपको ये हम सभी प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं, आपको इसमें चुनना होगा कि कौन योग्य है और कौन मजबूती से आपकी बात को, आपकी मांगों को यहां से लेके जाके सदन तक रख सकता है, उठा सकता है, कौन बोल सकता है। ये क्या मतलब, अगर अब अब राजनीति करनी हो तब तो लोग एक बड़े जाति में ही पैदा लेना होगा ना, तब तो योग्यता खत्म हो जाती है। तो ऐसे जब तक जाति बेसिस लोग मतदान करेंगे तब तक विकास का कोई बात नहीं होगा। जिस दिन ये भ्रम टूटेगा और एक अच्छे लोग जब चुनना आप शुरू करेंगे तो आप उस समय विकास के लिए आपको किसी को बोलने की जरूरत नहीं होगी, प्रतीक्षा की जरूरत नहीं है, वो खुद करेगा।
आज आपके विधानसभा क्षेत्र के तकरीबन पाँच से छः गांवों में मैं रिपोर्टिंग के लिए गया था, पब्लिक का ओपिनियन लेने के लिए। बातें जो सामने आई कि वहाँ पर लोग या तो अशोक, डॉक्टर अशोक कुमार आलोक या फिर जो है वो अमर कुशवाहा की बात कर रहे थे। हमें लगता है ये तो पब्लिक की ओपिनियन थी कि लड़ाई इन दोनों के बीच में है। आपको क्या लगता है?
देखिए, अभी नाथनगर विधानसभा क्षेत्र में हमारा, हमको काफ़ी आशीर्वाद और स्नेह प्यार मिल रहा है और वहाँ पर निश्चित रूपेण युवा, वहाँ के जितने भी और माता-पिता हैं, सभी लोग का आशीर्वाद है और युवा प्रतिनिधित्व करेगा नाथनगर का।
युवा हैं, युवाओं की भागीदारी राजनीति हो या खेल का मैदान हो, युवाओं की भागीदारी अहम मानी जाती है। लेकिन आप युवा हैं तो क्या लगता है आपको युवाओं की भागीदारी इस बार आपको जीत दिला पाएगी?
निश्चित। पहले ऐसे भी कहा जाता था कि जिस ओर जवानी चलती है उस ओर जमाना चलता है, ठीक है। तो निश्चित रूपेण जब जिधर युवा होते हैं, हमारे 65% लोग हमारे देश में युवा हैं, तो 65% तो युवा हैं, तो निश्चित रूपेण युवा जो आज जिस भी क्षेत्र में बदलाव चाहेगी युवा करके छोड़ेंगे।
आपके विधानसभा क्षेत्र में देखा जाए तो खासकर युवा वर्ग के बहुत सी लड़कियां और लड़के ऐसे हैं जो कि खेल कूद में बेहतर प्रदर्शन किया है। एक नाम भी मैं लेना चाहूँगा, एक भारती नाम की लड़की है जो गोल्डन गर्ल के नाम से मशहूर है। तो आपके विधानसभा क्षेत्र में युवाओं में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है, क्या आपका उनके लिए कोई फ्यूचर प्लानिंग है?
देखिए, हम उस बात को पूरा पहले कर लेते हैं।
अब उसके लिए देखिए, हर एक क्षेत्र में एक हम बता देते हैं कि एक युवा आयोग की मांग हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी ने सबसे पहले की। युवा आयोग इसलिए मांग किए थे कि युवा आयोग में होता क्या है कि आप जिस भी क्षेत्र में, फिल्म क्षेत्र में, खेल क्षेत्र में, पढ़ाई क्षेत्र में, उस आयोग का ये होता है कि युवा जिस भी क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहे उसको उसमें कॉपरेशन मिले। तो हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने उठाया था और उसके बाद हम विधायक होते हैं तो हम हर एक क्षेत्र में इस, हम यहाँ के लिए आवाज उठाएंगे। वो तो अपने क्षेत्र नहीं, लोकसभा में उठाए थे पूरे बिहार, हम अपने कि निश्चित हर युवा आगे आएगा तभी देश आगे आएगा, तभी मेरा विधानसभा आगे आएगा, तभी जो है समाज आगे आएगा।
अपने क्षेत्र के लिए आप, आप अपने क्षेत्र समाज आगे,
जब तक युवा आगे नहीं आएगा, कहता है कि आने वाला कल है, मतलब आज जो
युवा कल है, आने वाला भविष्य
आने वाला भविष्य है, तो आने वाला भविष्य जब तक जो है युवा आगे नहीं आएगा तो भविष्य कैसे बन सकता है। जब आप तरक्की करोगे तभी तो समाज तरक्की करेगा, तभी देश तरक्की करेगा। तो हर एक युवा को आना चाहिए और उसके लिए हर संभव मेरा उनके साथ बना रहेगा। हर हर युवा को बेस्ट ऑफ लक के जो है आगे बढ़े निश्चित।
साथ आपका रहेगा। आखिरी सवाल होगा और कम शब्दों में जवाब चाहेंगे कि अमर कुशवाहा को नाथनगर विधानसभा की जनता क्यों वोट करे? ऐसा मेरा सवाल सभी प्रत्याशियों से होता है। क्यों होता है? क्योंकि ताकि लोगों को, जनता को पता चले कि आपके जो प्रत्याशी हैं उनका विजन क्या है, वो किस मोटो से आपके आपके क्षेत्र में आए हैं, वो आपके क्षेत्र के लिए क्या करना चाहते हैं। और वह सवाल आपसे भी अमर कुशवाहा जी कि आपको नाथनगर विधानसभा की जनता क्यों वोट करे?
देखिए, नाथनगर विधानसभा क्षेत्र की जनता नहीं, हमारे गार्जियन माता बहन और हमारे जितने भी युवा साथी हैं, सभी का, किसी का बेटा हूँ, किसी का भाई हूँ। और हम जब पंद्रह में चुनाव लड़े थे उस समय भी मेरा विजन स्पष्ट था कि नाथनगर नेता विहीन क्षेत्र है। नाथनगर में कोई ऐसा प्रतिनिधित्व करने वाला आज तक आया ही नहीं है। सुधा श्रीवास्तव जी थीं और उन उसके बाद नाथनगर लगातार ठगा चला गया है। उसके बाद विकास की जो रफ्तार दूसरे जगह देखने को मिलता है वो रफ्तार हमारे यहाँ नहीं है। हम उस रफ्तार को देंगे विकास के हर एक बिंदु पर। और जैसे बाढ़ की समस्या बताए, बुनकर की समस्या बताए, संस्कृत महाविद्यालय नाथनगर की धरोहर है और एक जो बुनकर भाई हैं उसको एक प्लेटफॉर्म दिया जाए। हम सारे मुद्दे को लेकर मजबूती से उसकी लड़ाई हम लड़ेंगे और हर चीज़ को हम करेंगे। इसलिए नाथनगर विधानसभा क्षेत्र की जनता हमको मतदान करे।
बिल्कुल, हमारे साथ थे लोजपा के जिलाध्यक्ष और लोजपा के नाथनगर विधानसभा के प्रत्याशी अमर कुशवाहा जी। अमर कुशवाहा जी से अगर आपका कोई सवाल हो, अगर मेरी जो मुलाकात है अमर कुशवाहा जी से तीन नवंबर से पहले यानी मतदान के दिन से पहले होती है तो आपका सवाल मैं इनके बीच रखने की भरसक कोशिश करूंगा। अगर आप भी लोकतंत्र के इस महापर्व में आप भी अपनी भागीदारी निभाएं और अपने नज़दीकी मतदान केंद्र पर जाकर मतों का प्रयोग करें। हालांकि कोरोना का काल चल रहा है, विशेष सावधानी बरतने की जरूरी ज़रूरत है और विशेष सावधानी बरतते हुए अपने मतों का प्रयोग ज़रूर करें। मेरा नाम विकास कुमार सिंह है और कैमरा के पीछे सुमित राज मौजूद हैं। हमारा ये बातचीत देखने के लिए आप सबों का शुक्रिया।